Hello guys, today we will do working with language of chapter 3rd. Notice how in a comic book there are no speech marks. Comic book में क्या होता है बच्चों, कोई भी स्पीच मार्क्स नहीं होता, सिर्फ क्या है स्पीच बबल्स में लिखा जाता है कि क्या होता है। व्हेन कैरेक्टर्स टॉक, जब कैरेक्टर्स जो है बातें करते हैं उन्हें क्या है स्पीच बबल्स में ही रखा जाता है, स्पीच मार्क्स यूज नहीं की जा, किए जाते। Instead what they say is put in a speech bubble, speech bubble में रखा जाता है जो कुछ भी वो कहते हैं। However if we wish to repeat और report what they say we must put it into reported speech. यदि हम उनके द्वारा कही गई बात को रिपीट करते हैं या उनके द्वारा कही गई बात को कहना चाहते हैं, कहते हैं, तो हमें उसको किस में रखना होता है, रिपोर्टेड स्पीच में रखना चाहिए। Change the following sentences in the story to reported speech. कहानी में क्या है, जो निम्नलिखित वाक्य दिए गए हैं कहानी से, उनको क्या है आपको रिपोर्टेड स्पीच में चेंज करना है। The first one has been done for you, आपके लिए पहला कर दिया गया है सोल्व। तो पहला है बच्चों इसमें how much did you pay for that hilsa, आप उस हिल्सा के आपने कितने पैसे दिए। The women asked the man how much he had paid for that hilsa, कि उसने उस हिल्सा के कितने पैसे दिए थे। तो यहाँ पे वुमेन क्या है, आस्क्ड पूछा, आस्क कर रही है किससे, आदमी से। तो इसमें कौन सा टेंस यूज हुआ है, पास्ट इंडेफिनिट टेंस, क्योंकि डिड प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का यूज यहाँ पे हुआ है। और जब हम रिपोर्टेड स्पीच में चेंज करेंगे, नरेशन चेंज करेंगे, स्पीच चेंज करेंगे, तो उसमें हमें इनडायरेक्ट में क्या करना होगा, पास्ट परफेक्ट टेंस का यूज करना होगा। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, हैड प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म। और हमारा जो सेंटेंस है क्वेश्चन मार्क है पीछे, इंटेरोगेशन में है, तो हमें उसको क्या करना है, सिंपल बनाना है, लास्ट में फुल स्टॉप लगाना है। इसलिए जो सब्जेक्ट है, जैसे ही है इसमें सब्जेक्ट, उसमें हम क्या करेंगे, उसके बाद ही क्या है हेल्पिंग वर्ब को रखेंगे, जैसे इसमें रखा है। लेकिन जब क्वेश्चन वाले में तो क्या था, हमारी जो हेल्पिंग वर्ब डिड थी वो पहले आई है, लेकिन आंसर में क्या है, जो नरेशन चेंज करी है उसमें हम क्या है सब्जेक्ट के बाद में हेल्पिंग वर्ब रखेंगे। तो इसमें क्या रखा हमने, he had paid, how much he had paid for that hilsa, और लास्ट में फुल स्टॉप। तो ये था ऐसे, ये आपने, ये आपको एग्जाम्पल यहाँ पे दिया गया है। नेक्स्ट आपको खुद करना है। Why is your face half shaven, ये भी क्या है? इंटेरोगेशन है, इंटेरोगेटिव सेंटेंस है। ये किसने पूछी है स्टोरी में बात? Gopal wife asked him, Gopal की पत्नी ने उससे पूछा। क्या पूछा है? तो ये आपको क्या है, सिंपल सेंटेंस में बनाना है। और यहाँ पे कंजक्शन के रूप में क्या आ जाएगी? वाई ही एज ए कंजक्शन यूज करनी है, लेकिन डब्ल्यू जो है उसका छोटा हो जाएगा वाई। अब हम सब्जेक्ट को लाएँगे क्योंकि हमें सिंपल सेंटेंस बनाना है। तो यहाँ पे सब्जेक्ट क्या है हमारा? Your face. Your क्या है? प्रोनाउन है, और प्रोनाउन को हमें क्या है, नरेशन में चेंज करना होता है। तो योर हमारा कौन सा सब्जेक्ट, कौन सा पर्सन है? सेकंड पर्सन है। तो सेकंड पर्सन है तो किसके अकॉर्डिंग चेंज होगा हमारा? ऑब्जेक्ट के अकॉर्डिंग। जैसे फॉर्मूला है एस ओ एन का, उसमें क्या रहता है? फर्स्ट, सेकंड, थर्ड। तो फर्स्ट पर्सन होता है हमारा सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग चेंज, सेकंड पर्सन होता है हमारा ऑब्जेक्ट के अकॉर्डिंग चेंज, और थर्ड पर्सन नो चेंज। तो इसमें ये योर हमारा क्या है? सेकंड पर्सन है। तो सेकंड पर्सन है तो ऑब्जेक्ट के अकॉर्डिंग हमारा चेंज होगा। तो ऑब्जेक्ट हमारा है हिम, तो हिम की लाइन लिखेंगे और योर की लाइन लिखेंगे बच्चों। तो you, your, you. अब हम क्या करेंगे बच्चों, हिम के लिए ही की, हिम की लाइन लिखेंगे। तो हिम किसमें आता है? ही, his, him. तो हमारे योर के सामने क्या आया है बच्चों? हिज आया है। तो जो योर के सामने आया है उसी के साथ हमें चेंज करना होता है। पोजेसिव केस है योर, तो पोजेसिव ही आएगा। हिज हमारा क्या है यहाँ पे? पोजेसिव है। तो इसका क्या हो जाएगा? His face. Why his face. अब हमारा क्या है? Is helping verb है, उसको हमें किसमें चेंज करना है? आस्क्ड यहाँ पे हमारा क्या है? पास्ट टेंस है। अगर हमारा रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट में होता है तो हमारा टेंस बदलेगा किसका? रिपोर्टेड स्पीच का। तो इसके लिए हमें इज आर एम को किसमें बदलना होगा? चेंज करना होगा वॉज वर्ब में। तो वाई हिज फेस वॉज, वो जा जाएगा यहाँ पे हाफ शेवन, लास्ट में फुल स्टॉप। तो ये हमारा बन गया Gopal wife asked him why his face was half shaven. तो बच्चों यहाँ पे ये क्या है, पहला जो पार्ट होता है ये, ये क्या होता है? रिपोर्टिंग वर्ब होता है, और सेकंड वाला क्या होता है हमारा?
रिपोर्टेड स्पीच होता है। दो पार्ट होते हैं हमारे नरेशन में। तो रिपोर्टेड जो वर्ब है उसमें क्या है, अगर वो पास्ट टेंस में है, अगर रिपोर्टिंग वर्ब हमारी पास्ट टेंस में है तो रिपोर्टेड स्पीच का टेंस बदलता है, चेंज होता है। यदि हमारी रिपोर्टिंग वर्ब प्रेजेंट टेंस या फ्यूचर टेंस में है तो उसका रिपोर्ट, रिपोर्टेड, अ, स्पीच का टेंस नहीं बदलता है। थर्ड करेंगे बच्चों अब, I accept the challenge your majesty. Gopal ने कही है ये बात किसको? राजा को। Gopal टोल्ड द किंग, अब ये सिंपल सेंटेंस है तो यहाँ पे हम दैट लगाएँगे कंजक्शन। दैट सिंपल सेंटेंस में हमें दैट लगाना है और क्वेश्चन वाले में या इंटेरोगेटिव सेंटेंसेज में हमें इफ या वेदर का यूज करना है, लेकिन अगर क्वेश्चन वर्ड ही हो तो हमें क्वेश्चन वर्ड ही यूज करना, करना होता है एज अ कंजक्शन। जैसे ऊपर वाले में हमने क्या है, वाई को ही क्या है एज अ कंजक्शन यूज किया था। तो यहाँ पे Gopal told the king that, अब आई, आई क्या है हमारा प्रोनाउन है। प्रोनाउन किसके अकॉर्डिंग चेंज होगा हमारा, रिपोर्टिंग वर्ब के सब्जेक्ट और अब ऑब्जेक्ट के अकॉर्डिंग। तो फॉर्मूला था हमारा एस ओ एन का 1 2 3। फर्स्ट पर्सन किसके अकॉर्डिंग चेंज होगा, सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग, और आई हमारा क्या है, फर्स्ट पर्सन है। तो आई फर्स्ट पर्सन है तो हमारा रिपोर्टिंग वर्ब जो है उसका सब्जेक्ट कौन है, गोपाल। गोपाल मीन्स होगा हमारा ही। थर्ड पर्सन लेंगे तो यहाँ पे आई को किसमें चेंज कर देंगे, ही। दैट ही एक्सेप्ट, यहाँ पे क्या है बच्चों, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म किसमें चेंज होती है, सेकंड वर्ब की फॉर्म में, तो एक्सेप्टेड आ जाएगा यहाँ पे। That he accepted the challenge. इसके लिए आपको लास्ट में फुल स्टॉप, इसके लिए आपको क्या करना होगा बच्चों, नरेशन के लिए आपको प्रोनाउन पता होना चाहिए कि फर्स्ट पर्सन कौन सा है, सेकंड पर्सन कौन सा है। जो पर्सनल प्रोनाउन हमारे जो तीन पर्सन, पर्सन होते हैं, first person, second person and third person, सारे पता होने चाहिए। अब ये लिस्ट मैं आपको दिखा रही हूँ, प्लीज इसको देखिएगा, इसका आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं ताकि आप बाद में इसको याद कर सकें। अब नेक्स्ट है हमारा fourth, I want to see the king. अब ये बात किसने कही है, गोपाल ने गार्ड्स से कही है। Gopal टोल्ड द गार्ड्स। तो ये भी सिंपल सेंटेंस है बच्चों, लास्ट में फुल स्टॉप है, सिंपल सेंटेंस है। तो इसमें हमें that use करना होगा एज अ कंजक्शन।
Gopal told the guards that, फिर हमारा फर्स्ट पर्सन आया तो एस ओ एन के फॉर्मूला, फॉर्मूला, अ, के अकॉर्डिंग हमें क्या करना होगा, सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग, जो रिपोर्टिंग वर्ब का सब्जेक्ट है उसके अकॉर्डिंग हमें प्रोनाउन चेंज करना होगा। तो गोपाल मीन्स क्या होगा यहाँ पे, ही, थर्ड पर्सन, तो यहाँ पे आई की जगह पे क्या आ जाएगा, ही। फिर यहाँ पे वांट हमारा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है, तो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म किसमें चेंज होती है, वर्ब की सेकंड फॉर्म में। तो यहाँ आ जाएगा हमारा he wanted to see the king, और लास्ट में हमारा क्या रहेगा बच्चों, फुल स्टॉप रहेगा, तो लास्ट में फुल स्टॉप। अब नेक्स्ट है हमारा fifth, bring the man to me at once, the king ordered the guard. अब ये बच्चों क्या है हमारा, bring the man to me at once, ये वाला सेंटेंस हमारा क्या है, इंपेरेटिव सेंटेंस है। वाई, ब्रिंग जो है हमारी क्या है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है। अगर हमारा सेंटेंस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म से शुरू होता है तो वो सेंटेंसेज क्या होते हैं, इंपेरेटिव सेंटेंसेज होते हैं, और उनमें हमें नरेशन को चेंज करते हैं तो एज अ कंजक्शन में हम क्या लगाएँगे, टू। टू लगा के बाकी सेम का सेम रख सकते हैं हम, लेकिन प्रोनाउन को हमें चेंज करना होगा। इसमें क्या है, प्रोनाउन हमारा क्या आया है, मी। तो मी हमारा कौन सा पर्सन है, फर्स्ट पर्सन है, आई, माई, मी। अब फर्स्ट पर्सन है तो किसके अकॉर्डिंग चेंज होगा, सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग, रिपोर्टिंग वर्ब के सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग। और सब्जेक्ट हमारा क्या है, the king है। The king means he, his, him. तो यहाँ पे ही, his, him लिखेंगे हम। तो जो सामने आता है, जिसको चेंज करना है उसके सामने वाला ही चेंज करना होता है। तो मी के सामने हमारा क्या आया है, हिम आया है। तो यहाँ पे बच्चों मी की जगह पे क्या आ जाएगा, हिम आ जाएगा। तो अब क्या बन गया इसका, the king ordered the guard to bring, B छोटा हो जाएगा, बीच में जो है लेटर छोटे आते हैं बच्चों, ये ध्यान रखना है। कई बच्चे क्या है यहाँ स्टार्टिंग में बी बड़ा है तो बड़ा ही रख देते हैं, जो क्या है गलत है grammatically. To bring the man to, me की जगह पे हमने कैसे चेंज किया था, क्या आ जाएगा, हिम एट वंस।
तो ये आपका फिफ्थ चेंज हो गया और लास्ट में फुल स्टॉप। समझ में आया होगा आपको। The king ordered the guard to bring the man to him at once. अब नेक्स्ट है हमारा second part. Find out the meaning of the following words by looking them up in the dictionary, then use them in sentences of your own. आपको ये डिक्शनरी में ढूंढने हैं मीनिंग और फिर अपने सेंटेंसेस बनाने हैं, खुद के सेंटेंसेस जो है मेक करने हैं। तो फर्स्ट है हमारा challenge. Challenge means to invite somebody for the competition. Challenge means क्या हो जाएगा बच्चों? To invite someone for the competition, किस चुनौती मतलब देना किसी को कंपटीशन के लिए। और सेंटेंसेस कैसे मेक करेंगे आप, इससे क्या बन जाएगा आपका? आई चैलेंज्ड हिम। कुछ भी बना सकते हैं आप, जो भी आपको इजी लगे तो वो हो जाएगा यहाँ पे। नेक्स्ट है mystic. Mystic means some mysterious power. यहाँ पे लिख देती हूं मैं सम मिस्टीरियस पावर, रहस्यमयी। इसका जो आप है सेंटेंस मेक करेंगे क्या बन जाएगा? The world is full of mystic forces. Next है comical. Comical funny. Chacha Chaudhary is a comical character. Next है कॉर्टियर। कॉर्टियर क्या होता है बच्चों? The official of the king's court. राजा के दरबार के जो अफसर होते हैं उनको क्या बोला जाता है? कॉर्टियर, दरबारी। तो सेंटेंस क्या मेक करेंगे आप इससे? The courtiers were talking about the Hilsa-fish. Next है आपका smearing. Smearing means to dip in. Gopal smeared the ash on his face. Gopal smeared the ash on his face. तो ये आपका बच्चों सेकंड पार्ट भी हो गया। नेक्स्ट है आपका picture reading. Look at the pictures and read the text aloud. आपको तस्वीरें देखनी है और टेक्स्ट को ऊंची आवाज में पढ़ना है। Stag by the side of a pond. Stag जो है बारहसिंगा कहाँ पे है? साइड में है पॉन्ड के। How beautiful my horns are, कितने सुंदर हैं मेरे सींग। यहाँ पे क्या है? स्टैग बोल रहा है, स्पीच बबल्स से क्या है समझाया गया है।
But my legs are so thin and ugly. यहाँ पे स्टैग क्या कह रहा है, बारहसिंगा क्या कह रहा है कि मेरी टांगे इतनी पतली और भद्दी हैं। नेक्स्ट हंटर्स, शिकारी, रन फॉर योर लाइफ, अपना जीवन बचाने के लिए भागो। यहाँ पे शिकारी आ गए हैं और स्टैग को क्या है, चेतावनी दे रहे हैं। लेट मी हाइड समवेयर, यहाँ पे स्टैग कह रहा है कि मुझे कहीं छुपने दो। दीज ब्रांचेज, ओ नो, इसको यहाँ पे क्या है, शाखाएँ दिखती है, पेड़ की टहनियाँ दिखती है। अरे नहीं, इनमें वो छुप नहीं पा रहा है। क्यों नहीं छुप पा रहा है? दे आर टू क्लोज, वो इतनी घनी है। गेट आउट ऑफ हियर, यहाँ से भागो। अब यहाँ पे क्या कह रहा है, I was proud of my horns, मुझे मेरे सींगों पर गर्व था। They could have caused my death, वो मेरी मृत्यु का कारण बन सकते थे। I was ashamed of my legs, मुझे मेरी टांगों पे क्या थी, शर्मिंदगी थी। दे सेव्ड मी, उन्होंने मुझे बचाया। यहाँ पे समझ में आ जाता है स्टैग को कि टांगे जिसे, जि-, जिनको वो पसंद नहीं करता था, उस, उन्होंने क्या है उसके जीवन को सेव किया, बचाया। अब now ask your partner question about each picture. अब अपने पार्टनर से आपको क्या है, अ, प्रत्येक तस्वीर के बारे में क्वेश्चन पुट करने हैं, प्रश्न पूछने हैं। तो आप पूछेंगे, तो फर्स्ट है where is the stag, stag कहाँ पे है? तो इसमें बच्चों कहाँ पे है स्टैग? हमने पढ़ा था पिक्चर में, नियर द पॉन्ड है। ये रहा आपका by the side of a pond. तो आपका आंसर क्या आ जाएगा, the stag is near a pond. The stag is standing near a pond. Next है आपका व्हाट इज ही डूइंग, वह क्या कर रहा है, स्टैग क्या कर रहा है? तो हम देखेंगे स्टैग क्या कर रहा है, हमने ध्यान नहीं दिया था तब, स्टैग क्या कर रहा है। तो यहाँ पे पॉन्ड के पास क्या कर रहा है, वो पानी पी रहा होगा। तो क्या आंसर होगा, the stag is drinking water. The stag is drinking water. Next है हमारा does he like, like his antlers, क्या उसे अपने सींग पसंद है? एंटलर मीन्स हॉर्न्स, सींग। पसंद करता है अपने सींगों को वह, क्या वह अपने सींगों को पसंद करता है? Yes, he likes his antlers. Next है does he like his legs? No, he doesn't like his legs. Why is the stag running? Stag क्यों भाग रहा है? बारहसिंगा क्यों भाग रहा है?
तो क्यों भाग रहा है बच्चों? The stag is running because the hunters are after him, क्योंकि शिकारी उसके पीछे है, हंटर उसके पीछे है। Is he able to hide in the bushes? क्या वह झाड़ियों में छिप जाता है? No, he is unable to hide in the bushes as his antlers got stuck in them. नहीं, वह झाड़ियों में नहीं छुपाता है। क्यों? As his antlers got stuck in them, क्योंकि उसके जो एंटलर्स हैं, जो सींग है उसके, वो उनमें फंस जाते हैं, झाड़ियों में फंस जाते हैं। Where are the hunters now? अब शिकारी कहाँ है? The hunters are quite near to the stag. Hunter जो है, the hunters are quite near the stag. शिकारी अब बिल्कुल पास है स्टैग के। Are they closing in on the stag? Yes, they are closing in on the stag. Is the stag free? क्या बारहसिंगा आजाद है, स्वतंत्र है? Yes, the stag is free. बारहसिंगा आजाद है। एज ही रन्स अवे, क्योंकि वह भाग जाता है। अब भागता किस कारण है बच्चों? वो अपनी टांगों से, जो उसे बिल्कुल पसंद नहीं थी, उन टांगों की मदद से, with the help of his legs he runs away, अपनी टांगों की मदद से वह भाग जाता है। What does the stag say about his haunch and his legs? क्या कहता है बारहसिंगा अपने सींगों और अपनी टांगों के बारे में? क्या कहता है? जब उसकी मदद हुई तो टांगों के बारे में क्या बोलता है? अब वो जो उसे भद्दा लग रही थी, अगली लग रही थी, अब उनके बारे में क्या है, वो अच्छा बोलेगा, अच्छा बोलता है। The stag said that, stag ने क्या कहा है, ऊपर यहाँ पे दिया हुआ है, I was proud of my haunch, बोला है ना उसने कि मुझे मेरे सींगों पर गर्व था। They could have caused my death, उनके कारण क्या है, मेरी मौत हो सकती थी। I was ashamed of my legs, they saved me. तो हम इस बात को कैसे अपने रिपोर्टेड स्पीच में बोलेंगे? The stag said that he was proud of his haunch but they could have caused his death and was ashamed of his legs that saved him. अब आपको क्या है बच्चों इसमें, now write the story in your own words, give it a title. आपको अपने शब्दों में ये कहानी लिखनी है जो हमने बताई है, वैसे ही क्या है ये कहानी आ जाएगी और इसे आपको टाइटल देना है। तो टाइटल क्या हो सकता है? So many titles like beauty is not everything, stag and his antlers, तो इस तरह से आपके क्या है, कई जो है टाइटल यहाँ पे हो सकते हैं। Fourth, complete the following word ladder with the help of the clues given below. आपको क्या है, ये वर्ड लैडर कंप्लीट करनी है। क्लूज आपको दिए जाएँगे, क्लू यहाँ पे दे रखे हैं नीचे, उनको पढ़ के आपको करना है। तो फर्स्ट है आपका mother will be very blank if you don't go to school. बच्चों अगर आप स्कूल नहीं जाते हो तो मम्मा क्या होगी, नाराज होगी या फिर नाखुश होगी। तो यहाँ पे सी से आपको स्टार्ट करना है और एस से आपको क्या है, फिनिश करना है। तो ऐसा कौन सा वर्ड होगा, क्रॉस। क्रॉस मीन्स क्या होता है बच्चों, कई मीनिंग्स हैं क्रॉस के, पार करना, लांघना, लेकिन यहाँ पे क्या है, एक मीनिंग क्या है इसका, अनहैप्पी भी होता है। तो आपको यहाँ पे मीनिंग, सेंटेंस का मीनिंग देखते हुए यहाँ पे आपको क्या यूज करना है, क्रॉस। तो क्रॉस मीन्स क्या हो जाएगा आपका, अनहैप्पी। नेक्स्ट है आपका as soon as he caught blank of the teacher Mohan started writing. जैसे ही उसने पकड़ा ब्लैंक ऑफ द टीचर, अध्यापक का, मोहन स्टार्टेड राइटिंग, मोहन ने लिखना शुरू किया। तो सेकंड में आपको क्या है, ये भरना है, फिल करना है। तो इसमें सेकंड जो है आपका एस से स्टार्ट हो रहा है और टी से फिनिश हो रहा है। तो आप इसमें क्या कर सकते हैं, sight, caught sight, S I G H T. तो ये आपका आ जाएगा साइट। थर्ड है आपका how do you like my blank kitchen garden, big enough for you, is it. T से स्टार्ट हो रहा है और वाई पे फिनिश हो रहा है, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, tiny. How do you like my tiny kitchen garden, big enough for you, is it. Next है fourth, my youngest sister is now a blank old. ये फोर्थ है हमारा, तो फोर्थ हमारा वाई से स्टार्ट हो रहा है, आर से फिनिश, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, E year, Y E A R, a year old. मेरी सबसे छोटी बहन क्या है, अब एक साल की है। Standing on the blank he saw children playing on the road. कहाँ पे खड़े होके उसने बच्चों को क्या है, सड़क पर खेलते हुए देखा। तो फिफ्थ हमारा क्या है, आर से स्टार्ट हो रहा है एंड एफ से फिनिश हो रहा है, तो क्या हो जाएगा? रूफ से देखा होगा उसने। तो यहाँ पे हमें क्लू ही दिए गए हैं, हमें खुद यहाँ पे सोचना होगा, थिंक करना होगा कि क्या आ सकता है। तो रूफ आ गया यहाँ पे। Next, don't make such a blank, nothing will happen. क्या मत करो, कुछ नहीं होगा। तो यहाँ पे एफ से स्टार्ट हो रहा है, एस से फिनिश, तो फस आ जाएगा। फस, फस मीन्स गड़बड़, गड़बड़ मत करो, कुछ नहीं होगा। Don't cross the blank till the green light comes on. Cross मत करो जब तक क्या है, ग्रीन लाइट नहीं आती है। क्या हमें क्रॉस नहीं करना है? यहाँ पे एस से शुरू हो रहा है, बिगिन हो रहा है और टी पे फिनिश हो रहा है, तो क्या आ जाएगा? Street, street, S T R double E T. तो आपका ये फिनिश हो गया है word ladder, don't cross the street till the green light comes on. तो I hope आपको समझ आया होगा बच्चों। थैंक्स।